हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज चलिए आज बनाना सीख लेते हैं एक ऐसी नई ज़बरदस्त बिरयानी रेसिपी सारे बिरयानी लवर्स के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा मज़े की बनती है। तो चलिए इसे कैसे बनाना है सीख लेते हैं, एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सबसे पहले हमें चिकन लेना है एक के जी, इसमें हमें एक टेबल स्पून नमक डालनी है, वन टीस्पून मैं इसमें काली मिर्चों का पाउडर ऐड कर रही हूँ, साथ ही मैं इसमें one teaspoon red chilli powder डाल रही हूँ। अब इसमें हमें डालना है विनेगर, तो मैं यहाँ पे तकरीबन one tablespoon chilli vinegar add कर रही हूँ। आप इसकी जगह पे लेमन जूस भी डाल सकते हैं, लेकिन विनेगर से ज़्यादा अच्छा टेंडर होता है। साथ ही इसमें हमें dark soya sauce one teaspoon, red chilli sauce one tablespoon, ये सारी चीज़ें इसमें डाल देनी है। अब इसमें हमें एक बड़े चम्मच लगभग अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है, जो कि मेरा फ्रेश बनाया हुआ है और फ्रेश मसाले से ज़्यादा अच्छा बनता है। अभी यहाँ पे ना ये सारी चीज़ें अच्छे से हमें लगा देनी है और चिकन के जो बड़े पीसेज हैं उनमें कट्स लगा दिया था, जिससे मसाला अंदर तक जाएगा, फ्लेवरफुल चिकन बनेगा। चिकन पे ये मसाले लगाकर हमें तकरीबन पंद्रह बीस मिनट साइड पे रखना है। नेक्स्ट स्टेप में आते हैं, जहाँ पे हमने एक डिश ली हुई है जिसमें हमें हाफ़ टी स्पून मिर्च पाउडर डालनी है, वन टीस्पून नमक डालना है, थोड़ा सा काली मिर्चों का पाउडर और दो तीन ड्रॉप हमें क्योरा एसेंस डालना है। अगर वाटर यूज़ कर रहे हैं तो हाफ़ टी स्पून या वन टीस्पून काफ़ी होगा। और अब इसमें आपने तकरीबन एक कप पानी डालना है। ये सारी जो चीज़ें हैं ना उसको पानी में डालकर अच्छे से मिला लीजिए, जिससे ये नमक वगैरह डिज़ोल्व हो जाएगा। पानी में ये मसाले घुल से गए हैं तो हमने आलू लेना है। मैंने यहाँ पे तीन चार आलू लिया है बड़े साइज़ का, जिसको मैंने दो आधे पीसेस में काट लिया है। अब इस पानी में इसे हमें डुबो कर रख देना है और उसके बाद में माइक्रोवेव कर सकते हैं या तो प्रेशर कुक कर लीजिएगा, दो विसल में हो जाएगा। साथ ही यहाँ पे हमने ना ऑयल लिया हुआ है, तकरीबन मैंने यहाँ पे 200 सौ एम एल ऑयल लिया है, जिसमें मैंने प्याज ली है। मैंने चार प्याज यहाँ पे लार्ज साइज़ की ली थी, जिसको मैंने बिल्कुल फ़ाइन काटा है स्लाइसेस में। अभी मैं इसमें डाल दे रही हूँ। साथ ही इसमें मैंने नमक डालनी है वन टीस्पून। नमक डालने की वजह से प्याज बहुत अच्छा गोल्डन क्रिस्पी फ्राई होता है और बिरयानी वगैरह बनाने के लिए जब रिश्ता बनाए तो उसमें नमक ज़रूर डाल दिया करें, बहुत अच्छा कलर आएगा बिरयानी का। तो यहाँ पे हमारी जो ब्रिस्ता बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है, तो इसे छान कर निकाल लेते हैं और प्लेट में ना फैला कर रख देते हैं। थोड़ी हवा लगेगी ना तो ये और क्रिस्पी हो जाती है। तो अभी यहाँ पे जो ऑयल था ना उसमें हमने आलू जो बॉयल कर लिया उसको डाल दिया है। डालकर इसे गोल्डन फ्राई कर लेते हैं, बस एक दो मिनट में ही हो जाता है हाई फ्लेम पे। और अब इसी तेल में हमारे चिकन जो मैरिनेट करके रखे हुए थे हमने वो उसे डालकर फ्राई कर लेना है। तकरीबन पाँच छः मिनट लगता है, तेज़ आंच पे ही कीजिएगा वरना इसके जूसेस निकलने लगेंगे। बस हमें इसे गोल्डन फ्राई करना है, जैसे थोड़े श्रिंक हो और इनमें अच्छा फ्लेवर आ जाए। चिकन फ्राई करके रेडी हो गया, साइड पे कर लेते हैं। अब आपको बिरयानी वेसल लेनी होगी जिसमें आपने बिरयानी बनानी है। उसमें डेढ़ टेबल स्पून लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है। तकरीबन मैंने सात आठ हरी मिर्चों को ना क्रश करके डाला है, लगभग एक टेबल स्पून। और ये हमारी फ्राइड क्रिस्पी कुरकुरी ब्रिस्ता ये हमें डाल देनी है। इसमें तकरीबन दो मुट्ठी डाली मैंने, आधा बचा लिया है। साथ ही मैं इसमें पचास एम एल दही डाल रही हूँ। अब इसमें मैं क्रीम ऐड कर रही हूँ, जो कि मेरे दूध की जमी हुई मलाई है। मैंने यहाँ पे अमूल की नहीं ली है, घर की ली है, आप चाहे तो ले सकते हैं। अब इसमें हमें मीट मसाला डालना होगा, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त सा फ्लेवर आएगा अगर आप मीट मसाला डालेंगे। और साथ ही आपको बॉम्बे बिरयानी मसाला डालना होगा एक टेबल स्पून। और अब इसमें आपको हाफ़ लेमन जूस डालना होगा। बस यही सारे मसाले डालने हैं फ्रेंड्स। और साथ ही कसूरी मेथी थोड़ा सा डालें, फ्लेवर काफ़ी अच्छा आएगा। इसमें आपको दो टमाटर डालना होगा और अब इसमें आपको रोज़ वाटर डालना है एक टेबल स्पून, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, नमक और साथ ही कश्मीरी मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं वन टीस्पून।
तकरीबन हाफ़ कप का मेजरमेंट लेकर मैं यहाँ पे ब्रिस्ता ऐड किया है। साथ ही मैं पुदीना के पत्ते डाल रही हूँ फ्रेश तोड़कर, जिससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दीजिएगा। और अब आपको हाथों से ये सारे जो मसाले हैं ना उससे मिला लेने हैं। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है और मज़ेदार सा आपका बिरयानी बनकर तैयार होने वाला है। तो बस यही मसाले आपको डालने हैं जो मैंने आपको बताए हैं फ्रेंड्स। बस इसी बेसिक मसाले से ना आप बेहतरीन ज़बरदस्त सी बिरयानी बना सकते हैं, जो कि सबको बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने जो फ्राई कर चिकन रखा है ना वो यहाँ पर डाल दिया, डालकर लगातार मसालों में अच्छे से मिला दिया है। अभी इसमें आप मैरिनेट करने के लिए तकरीबन इसको आधे घंटे रखें या ज़्यादा टाइम है तो रख दें। और दावत वगैरह हो रही है ना तो पहले से भी इंतज़ाम करने में ये तैयारी कर सकते हैं। और जब आपको बिरयानी लेयरिंग करनी है उस टाइम यखनी बनाएं और गर्मा गर्म इसे लेयर लगा दें, तो ऐसे भी हो सकता है। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन आधे घंटे का रेस्ट देने के बाद में इसको ना फ्लेम पे चढ़ाया है और ये देखें स्टार्टिंग के छः सात मिनट हुए हैं और ये कुक हो रही है। तो लिड लगाकर फ़ौरन इसे मैं ढक दूँगी और मैं इसे जब तक ये कुक नहीं होते तकरीबन सात आठ मिनट और पकाऊँगी। तो यहाँ पे देखिए सात आठ मिनट से हमारा चिकन कुक हो रहा था और बहुत ही मज़े का दिख रहा है, कलर बहुत बेहतरीन आ गया, मसाले भी भुन गए और बहुत ही इजी asan tarika मैंने आपको बताया है फ्रेंड्स ये बिरयानी बनाने का, बहुत ही मज़े की बनती है। दावतों वगैरह के लिए तो बहुत ही ईजी है, सिंपल वे में आप इसे तैयार कर सकेंगे। तो यखनी बनकर तैयार हो गई, इसे साइड पे कर लेते हैं। चावलों का पानी गर्म करने को मैंने रखा है जिसमें तेज़ पत्ता, दालचीनी का टुकड़ा, दो हरी इलायची, तीन चार लौंग डाली है मैंने। अब इसमें मैं नमक और शक्कर ऐड कर रही हूँ, जो कि मैंने दो टेबल स्पून नमक लिया, एक टेबल स्पून शक्कर लिया है। साथ ही मैं यहाँ पर लेमन स्लाइस ऐड कर रही हूँ, शाही ज़ीरा मैंने यहाँ पर डाला है और अब मैं इसमें थोड़े से पुदीना के पत्ते डाल रही हूँ और हरी मिर्चें ऐड करूँगी, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, चावल बहुत अच्छे बनते हैं। देखिए पानी का कलर चेंज हो गया, मसाले इसमें अच्छे से अपना फ्लेवर रिलीज़ कर चुके हैं। तो हमने चावल डालना है, जो कि मैंने बिरयानी राइस लिया हुआ है और जितना चिकन था ना उतना ही चावल लिया है मैंने और इसे मैं सेवेंटी एटी परसेंट कुक कर लेती हूँ। लंबे दाने के चावल फ़ौरन गल जाते हैं और भिगो कर भी रखे हुए थे मैंने। तो चावल रेडी है, छान कर मैं यहाँ पे लेयरिंग करती हूँ। तो जिस वेसल में मैंने चिकन की यखनी बनाई है ना उसको साफ़ कर कर निकाल लिया और उसमें पहली लेयर चावल की लगा दी है। जो चिकन के ऊपर रोगन बचता है ना वो हमें अलग निकाल लेना है और वो मैंने दो तीन चम्मच यहाँ पे डाल दिया। साथ ही पुदीना के पत्ते डाल रही हूँ, थोड़ी सी हरी मिर्चें डंठल के साथ डाल दीजिएगा, बहुत अच्छा सा लुक भी आता है, फ्लेवर भी आता है। साथ ही इसमें जो आलू मैंने बनाकर रखा है वो लगा दिया। और अब देखिए मज़ेदार ज़बरदस्त सी हमारी यखनी इस तरह से बोटियों को अलग अलग जगह पे ना रख देना है मसालों के साथ में। तो फ्रेंड जैसे कि मैंने आपको बताया ना, ये बिरयानी आप दावत वगैरह के लिए बहुत ही ईजिली प्रिपेयर कर सकते हैं ना। आप इसकी मैरिनेशन में इसको छोड़ दें, जितना अच्छा ये मैरिनेट होगा उतना मज़े का आपका बिरयानी बनेगा। और जब भी आपको लेयरिंग करनी है उस टाइम लेयरिंग कर सकते हैं। थोड़ी सी ब्रिस्ता ऊपर से डालें और जो बचे हुए चावल है ना वो ऊपर से डाल दें। मैं यहाँ पे दो लेयर में इसे फिनिश करूँगी। तो यहाँ पे देखिए पहली लेयर लगाने के बाद में दूसरी लेयर चावल की लगा दी है, फिर से रोगन डाला है जिससे चावल बहुत ही कलरफुल बनेगा और साथ ही जो इसमें चिकन के फ्लेवर है ना वो भी सब चावल में आएगा, दाने दाने में फ्लेवर आएगा। साथ ही देखिए पुदीना, ब्रिस्ता और हरी मिर्चें फिर से डाल दिया और आलू जो बचा हुआ था वो भी लगा दे रही हूँ। और अब इसी के साथ मैं यहाँ पर जो बची हुई यखनी है वो डाल दे रही हूँ।
ऊपर से फिर से हरा धनिया डालें और चावल की लेयर से इसे कंप्लीट कर दें, चावल को लेवल अप कर दें। ये देखें इस तरह से अगर आपको कुछ खड़े मसाले चावल के नहीं पसंद तो आप हटा सकते हैं। तो अब मैंने ऊपर से फिर से ब्रिस्ता डाल दिया है, थोड़ा सा पुदीना डाल दिया, साथ ही यहाँ पे जो रोगन है ना वो डाल दे रही हूँ, जो जूस निकला है वो भी डाल देने के बाद में अब हमें इसमें तकरीबन हाफ़ कप दूध डालना होगा, जिससे नमी इसके अंदर रहे बरकरार और बहुत अच्छे से चावल में दम आए। साथ ही चावलों का पानी मैंने हाफ़ कप डाला है, क्योंकि चावल मैंने सेवेंटी एटी परसेंट डन किया था, तो चावल में कनी है जो कि बाकी होगी दम पे। अब यहाँ पर घी भी मैंने डाला है जिससे खुशबू बहुत अच्छी आती है, और थोड़ा सा रोज़ वाटर और क्योड़ा में फूड कलर डालकर मिक्स कर दिया है, केसर कलर, जो कि बहुत अच्छा लगेगा। और अब इसे हमें दम देना है। लिड लगाएं, हेवी वेसल है तो आप इसे स्टार्टिंग के दो तीन मिनट हाई फ्लेम पे और बाकी के दस पंद्रह मिनट लो फ्लेम पे दम करें और बहुत ज़बरदस्त खुशबूदार आपकी बिरयानी बनकर तैयार होगी। माशाल्लाह ये देखें बहुत ज़्यादा अच्छे से खुशबू आ रही है बिरयानी में, हमारे दम होकर रेडी हो गया है ये। और ये देखें बिल्कुल खिले खिले से चावल, कलरफुल चावल और मज़ेदार सा ज़बरदस्त सा टेस्ट। तो ये बिरयानी एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। रमज़ानों में इफ्तार पार्टी पे बनाइए या ईद की दावत में बनाइए, बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। मज़े की बिरयानी रेसिपी मैंने आपको दी है, एक बार इसे बनाइएगा और इसका टेस्ट कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैंने घर में बनाया सभी को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बहुत ही अलग अनोखा तरीका है, लेकिन बहुत ही ईजी वे है। और इस तरह से मैरिनेट हुआ हुआ चिकन तो और भी जूसी एंड सॉफ्ट होता है, साथ ही चावल में फ्लेवर है तो फिर क्या कह रहे हैं, मज़ेदार सी है, चटपटी सी है और बहुत ही ज़्यादा कमाल की है। आपको ऐसा खाकर लगेगा ही नहीं कि आप घर की बनी हुई बिरयानी खा रहे हैं, बिल्कुल बाहर जैसा टेस्ट, होटलों वाला टेस्ट है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। मसाले मैंने आपको बताए दिखाए हैं, वही मसाले को यूज़ करके ये बिरयानी ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है सबको पसंद आएगी। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें, चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स। इसी तरह की और भी नई ज़बरदस्त धमाकेदार रेसिपी मैंने बिरयानी की डाली है, अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देखें, चैनल विजिट कीजिएगा, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। मटन और चिकन की बहुत टाइप्स की बिरयानी की रेसिपी मैंने दी है, होपफुली आपको पसंद आएगी और आप ट्राई भी कीजिएगा। चलिए फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम, तब तक अपना अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.